नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सभी का Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइज आज इस जो वीडियो है SI Mains का जो सीरीज चल रहा है मैथमेटिक्स का, इसमें आपका चौथा वीडियो है। इससे पहले हम तीन वीडियो ऑलरेडी दे चुके हैं, आप अगर ये नहीं देखें तो इससे पहले जाकर के देख लीजिएगा। पहला वीडियो परसेंटेज पर होगा, दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस पर, तीसरा टाइम एंड वर्क पर, और ये जो वीडियो है वो SI and CI पर है। तो बहादुर ये वीडियो जो है इसमें आपको उस लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलेगा जिस तरह की क्वेश्चंस की उम्मीद आप SI Mains के एग्जाम में कर रहे हैं। यानी कि वो जो एक सैंपल पेपर की तरह मान सकते हैं कि हाँ किस लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलेगा, और आपकी प्रिपरेशन भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं अपनी। अगर इस लेवल के क्वेश्चन बन रहा है तो आपको बहुत ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है, और अगर नहीं बन रहा है तो फिर आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है, क्योंकि मेंस में क्वांट के जो सेक्शन है पेपर थ्री, वहां पर आपको बेहतरीन इसका रोल प्ले देखने को मिलेगा, क्योंकि मैथ्स का ऐसा सेक्शन है जहां पर आसानी से 200 में से 180, 195, 190 बच्चे लाते हैं, बशर्ते प्रैक्टिस करने की जरूरत है। यही वो सेक्शन है जहां पे आप चैलेंज भी कर सकते हो कि एक भी नंबर काट के दिखा दो। बाकी जीएस वगैरह में, बाकी लैंग्वेज में आप कॉन्फिडेंट नहीं है कि क्या पूछ लेगा, क्या कर पाएंगे, लेकिन ये सेक्शन है जहां पे आप चैलेंज कर सकते हो उसको, ठीक है। तो थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिए, अगर आपको कोई जरूरत है, हमें कोई हेल्प चाहिए अगर आपको, तो बता सकते हैं, Competition Community आके मिल सकते हैं हम से, बाकी फैकल्टी से मिलकर के आके आपको जो भी सजेशन चाहिए आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। कभी डाउट हो तब भी आ सकते हैं। आप हमारे स्टूडेंट हैं या नहीं है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। कभी कोई डाउट होगा आप कनेक्ट टू टीचर में हमारे एप्लीकेशन जो ऐप है Competition Community की जो एप्लीकेशन है वहां पर जाइए, कनेक्ट टू टीचर से जुड़िए और जो चाहे वो डाउट आप पूछ सकते हैं। आप किसी किस कोचिंग के स्टूडेंट है ये हमने कभी पूछा भी नहीं, ठीक है। आप कभी भी चाहें तो पूछ सकते हैं, जिस लेवल के क्वेश्चन चाहे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की। आज की सेशन में हम जिस टॉपिक को डिस्कशन करने जा रहे हैं, इस टॉपिक का नाम ध्यान रखिएगा, वो सिंपल इंटरेस्ट यानी साधारण ब्याज और Compound Interest यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज। ये दोनों टॉपिक के देखते हैं कुछ बेहतरीन क्वेश्चन, खूबसूरत सवाल। आइए बात करते हैं। इससे पहले बहुत बच्चे को जानकारी नहीं होगा, अभी तो ज़्यादातर बच्चे पता है सर Competition Community सिर्फ ऑनलाइन है, नहीं, Competition Community ऑफलाइन भी आ चुका है आपके शहर बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में। समझिए ध्यान से। तो अगर कोई बच्चा लगता नहीं सर CGSI का मेंस का अगर हमको ऑफलाइन क्लास करनी हो तो ऑनलाइन तो हम लोग करा ही रहे आपको, है ना, स्टूडियो का रिकॉर्डिंग आपको दे ही रहे, लेकिन अगर लगता नहीं सर हमको ऑफलाइन करनी है तो बहादुरों आप तेरह मार्च से ज्वाइन कर सकते हैं। तेरह मार्च से हम लोग बैच शुरू कर रहे हैं, ठीक है। किसका? SI Mains का। चारों इस सेंटर पे अगर आपको ज़्यादा कुछ हो तो इस नंबर पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, क्या फी है, क्या क्या रहने वाली, इस पर एक वीडियो भी हम सेपरेट बना दिए हैं, ठीक है डन। आप यहाँ के ADO है ना, ADO की वैकेंसी इस साल क्या आने वाली है आपको पता है, तो ADO के भी आपको बैचेज मिल जाएगा तेरह मार्च से। तो इस पर अगर आपको लगता है कि हाँ सर हमको पहले से तैयार रहनी है, प्रिपरेशन आपको बेहतरीन करके रखनी है, तो आप ये सब सारी बैचेज ऑफलाइन भी आकर के ज्वाइन कर सकते हैं। साथ साथ इन सभी क्लासेस की जो क्लासेस है उसका रिकॉर्डिंग भी आपको मिल जाता है, ताकि मल्टीपल टाइम उसको एक्सेस करके आप अपने रिविजन कर सकते हैं। कई जो, जो बहुत नया फीचर है, शायद ही किसी ऑफलाइन आज तक किसी कोचिंग में ये फीचर लाया होगा, किसी भी कोचिंग की बात कर रहा हूँ, पूरे पैन इंडिया की बात कर रहा हूँ, ठीक है।
अब सीजीएसआई पढ़ तो लिए सर, लेकिन आपको पहले कहा था टाइम मैनेजमेंट बहुत बड़ा फैक्टर होगा, उसके लिए आपको क्या करना, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है। अगर आपको लगता है तो टेस्ट सीरीज एक मार्च से टेस्ट सीरीज शुरू हो चुका है। टोटल आपको इक्कीस यहाँ पे टेस्ट दिया जाएगा। अगर आप में से कोई बच्चा नहीं ज्वाइन किया टेस्ट सीरीज तो ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट ज्वाइन करना इसलिए जरूरी है क्योंकि टाइम मैनेज आप नहीं कर पाएंगे, यहाँ पर टाइम बहुत कम मिला आपको, नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़ा ज़्यादा है। अगर ऑफलाइन मोड में ज्वाइन करेंगे आठ सौ रुपये मिल जाएगा। अगर आपको अगर ऑफलाइन करने ऑनलाइन करने है तो सिर्फ पाँच सौ रुपये में। किसी को डाउट है कुछ भी लेकर के तो आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। चलिए सीधे हम सवालों की रुख करते हैं, जानकारी बहुत जरूरी थी आपको मैंने दे दिया। देखिए साधारण ब्याज को लेकर के जो मन में बच्चे के डाउट चल रहे थे, है ना, कुछ आपको कॉन्सेप्ट की अगर जरूरत है तो कॉन्सेप्ट में आप थोड़ा सा डिस्कस कर देता हूँ, क्योंकि आपको प्रीलिम्स में पूरी कॉन्सेप्ट के साथ पूरे पेज है ना टॉपिक पढ़ा चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ कि प्रीलिम्स की वीडियो आप देखे होंगे, प्रीलिम्स के पेपर दिए होंगे, आप मेंस के आए तो यहाँ पे सिर्फ आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कराएंगे। अगर आप सिंपल इंटरेस्ट की अगर बात करते हैं बहादुर, सिंपल इंटरेस्ट का एक फॉर्मूला होता है पी आर टी अपॉन हंड्रेड, जहाँ पे पी क्या होता है, प्रिंसिपल होता है, यानी मूलधन होती है। अगर बहादुर अगर आर की बात करें तो रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी दर होता है पर एनम में, और टी से टाइम होती है। ये सिंपल इंटरेस्ट का छोटा सा फॉर्मूला होता है, कॉन्सेप्ट कहाँ से है प्रूफ करा चुका हूँ कहाँ पर, तो प्रीलिम्स के वीडियो में, ठीक है। आइए अगर आप सिंपल इंटरेस्ट पे बात करते हैं तो सिंपल इंटरेस्ट की सर इसका इंस्टॉलमेंट का भी एक फॉर्मूला आता है, हम बोले हाँ बिल्कुल होता है, जो कि फार्मूला का हम कभी इस्तेमाल करते नहीं है, ना आने वाले वक्त में करेंगे। किसी भी फार्मूले की किसी की किसी जरूरत नहीं है, सीधा जो मैं तरीका बता रहा हूँ उससे करना होगा, क्योंकि ये सब टॉपिक में अगर समय तभी बचेगा जब फार्मूला मुक्त पढ़ करके आपको है ना एक बेहतरीन अप्रोच की नीड होती है। आइए बात करते हैं। पहला सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका है बहादुर, देखिए पहला सवाल क्या है और किस तरह से सवाल को हम लोग इसको डील करने जा रहे हैं, ध्यान सुनिएगा सवाल आखिर है क्या। बोला सर एक साधारण ब्याज पर एक राशि सात वर्ष में दोगुना हो जाता है। जब भी दो गुना होने की बात करें, तीन गुना होने की बात करें, बहादुर आप एक ही काम करोगे, प्रिंसिपल को हमेशा सौ मान के शुरुआत करिएगा। अगर इसको सात साल लग गया, देखो डबल होने का मतलब है कि अगर हम बैंक में सौ रुपया रखे तो दो सौ रुपया हो गया, है ना, डबल हो गया। तो सर यहाँ पे आपको ब्याज कितना मिला, तो आप साफ साफ बोल सकते हो सर यहाँ पे हमको सौ रुपया रखे दो सौ रुपया हो गया, मतलब हमको सात साल में सौ रुपया ब्याज मिला कि नहीं बताओ। तो सर ये सौ रुपया हमें ब्याज मिला और ये सौ रुपया ब्याज हमको कितने साल में दे रहा है, तो बोलो सर ये तो सेवन ईयर में दे रहा है, यानी सात साल में दे रहा है। बोले बहुत बढ़िया। आगे बोला सर बताओ कि इसको जो है सो कितना पांच गुना होने में कितना समय लगेगा। बहादुर पांच गुना होने का मतलब है सौ रुपया रखेंगे पांच सौ रुपया हो जाएगा। हम बोले हाँ सौ रुपया रखेंगे तो कितना हो जाएगा आपका पाँच सौ रुपया, ठीक है। तो यानी कि ब्याज कितना प्राप्त होगा आपको, तो सर ये ब्याज जो प्राप्त होगा वो ब्याज कितना प्राप्त होगा हमारा चार सौ, मान रहे हो कि नहीं। तो सौ रुपया कमाने में अगर सात साल लग गया तो सीधा सीधा देखो चार गुना कमाने में कितना समय लगेगा, चार गुना समय लगेगा, देख लो, यानी जो सात है उसको चार गुना कर दोगे तो आप बोल सकते हो सर अट्ठाईस साल लगेगा, आप देख सकते हैं। तो अट्ठाईस साल जो राइट आंसर। सीधा सीधा ओरल को बच्चा बना सकता है, क्यों, क्योंकि सौ रुपया कमाने में सात साल तो चार सौ रुपया कमाने में कितना लगेगा, चार गुना, तो सात का डबल चार गुना कर लो अट्ठाईस साल, ऑप्शन नंबर कहाँ है सी जो राइट आंसर, आप टिक करके आगे निकल सकते थे। ये सबसे बेस्ट तरीका है, उम्मीद लगता है क्लियर रहा होगा, ठीक है। अब समझिए बहादुर, अब सेकंड टाइप का सेकंड इसमें आगे क्या कौन सवाल पूछ सकता है देखते हैं हम लोग। जो मेंस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सवाल, इस सवाल को जरूर पढ़ के जाइएगा मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि बहुत ज्यादा बार पूछा गया सवाल और अच्छा कॉन्सेप्चुअल सवाल है। चलिए पढ़े सवाल को, क्या पढ़ लेते हैं।
बोला कुछ साधारण ब्याज की दर पर एक धनराशि को समान ब्याज पर चार वर्षों में अगर रख दिया गया तो छह हजार रुपये और सात वर्ष में छह हजार सात सौ पचास रुपये हो जाती है, तो योग कितना होगा, यानी कि जो है सो मूलधन क्या होगा। बड़ा सिंपल सवाल बोला कि बोला देखिए सर, अगर आप कुछ पैसे बैंक में रख देते हो, सिंपल इंटरेस्ट की दर से बढ़ रही है पैसा, और दोनों ही केस जो केस है उसमें दोनों में रेट क्या है, समान है। हम बोले अच्छा। बोला चार साल में पैसा बढ़कर के बाद दोनों छः हज़ार हो जा रहा है और वो पैसा सात साल में जो है कितना हो जा रहा है, छः हज़ार सात सौ पचास हो रहा है। तो यहाँ पे दो सवाल आमतौर पर पूछता है, एक तो रेट पूछ लेगा, दर कितना है, और एक प्रिंसिपल पूछ लेगा। यहाँ पर आपसे प्रिंसिपल पूछा है, देखिए सवाल को कैसे डील करते देख लेते हैं फटाफट से। हमने माना कि ठीक है पी रुपया पैसा रखे होंगे तो चार साल के बाद मतलब क्या पैसा बढ़कर हो जाना मतलब क्या हो गया, ब्याज जुड़ गया होगा, तो चार साल का ब्याज जुड़ जाएगा प्रिंसिपल में तब तो, क्योंकि आपको पता होगा कि सर यहाँ पर देखो प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट जोड़ा जाता था क्या होता है, अमाउंट। और अमाउंट के बारे में मैंने कमेंट भी किया हो कि जो पैसा बढ़कर हो जाती है उसको अमाउंट बोलते हैं। अगर हम किसी को दो सौ रुपया दिए उधार, अगर वो पैसा बढ़ करके दो सौ पचास हो गया तो वो क्या हो गया, अमाउंट हो गया। सिंपल समझिएगा, जो पैसा बैंक में जमा करते हो या किसी से उधार लेते हैं या किसी को उधार देते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग, प्रिंसिपल। लेकिन जो पैसा बढ़ करके हो जाते हैं बाद उसको हम लोग अमाउंट बोलते हैं, वही बात है। तो प्रिंसिपल में अगर चार साल का अगर इंटरेस्ट जुड़ गया होगा तो कितना हो गया होगा ये अमाउंट, यानी छः हज़ार के बराबर हो गया होगा, ठीक है। अगर इसमें सात साल का जोड़ जाए तो प्रिंसिपल में बहादुर अगर सेवन है ना ईयर का अगर सिंपल इंटरेस्ट जुड़ जाए तो कितना हो जाएगा सर, ये छः हज़ार सात सौ पचास हो जाएगा। तो अगर आप इसको देखा जाए तो क्या होगा, हम बोले हाँ क्या होगा, देखो सर जिससे माइनस करेंगे तो इसको कैंसिल आउट कर रहा है, सात साल के देखो सात साल का सिंपल इंटरेस्ट में चार साल घटा लो क्या हो जाएगा सर, घटने के बाद तीन साल का सिंपल इंटरेस्ट बच जाएगा। हम बोले बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या बचेगा सर, सात सौ पचास। तो जब तीन से कटाएंगे तो यहाँ से एक साल का जो सिंपल इंटरेस्ट है बहादुरों कितना आ जाएगा, ढाई सौ। कितना हो जाएगा, ढाई सौ, देख लीजिए। और एक साल का आगे फिर सवाल में बचा क्या, कहीं एक जगह प्लग इन कर दो, इसी में रख दूं क्या, तो प्रिंसिपल यही निकल जाएगा, देखते रहना। प्रिंसिपल निकालना रहने देना बहादुरों। अब समझो सर एक साल का सिंपल इंटरेस्ट कितना, ढाई सौ और गुने चार कर देंगे तो सीधा सीधा करोगे सर चार गुना ढाई सौ मतलब एक हज़ार हो गया और बराबर कितना हो जाएगा छः हज़ार। तो यहाँ से आसानी से बोल सकते हो सर एक हज़ार घटा देंगे तो प्रिंसिपल में क्या हो गया, पाँच हज़ार प्राप्त हो गया। तो प्रिंसिपल जब निकालेंगे तो सीधा सीधा से छः हज़ार में एक हज़ार घटा दिया जाए तो कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार। तो पाँच हज़ार क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। अगर आपका यहाँ पे रेट पूछता तो रेट भी निकालते हैं, कोई बात नहीं है। अगर रेट पूछता बहादुर मुझे बताओ ये जो ढाई सौ है वो एक साल का क्या सिंपल इंटरेस्ट है, तो यहाँ से रेट भी निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, दर निकल जाएगा। क्यों सर, एक साल में ढाई सौ प्राप्त हो रहा है किस पर, पाँच हज़ार पर। तो सर आप रेट बता दो, हम बोले लो बताते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Double zero double zero cancel करो, जीरो से हटा दो, पाँच परसेंट, ठीक है। तो सर पाँच परसेंट जो है सो परिणाम क्या रहा होगा रेट। तो इस क्वेश्चन में या तो तुमसे रेट पूछा जाएगा या तो क्या पूछा जाएगा, सिंपल यानी प्रिंसिपल पूछा जाएगा, ठीक है, यानी मूलधन। तो दोनों ही आसानी से निकाला जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एक स्टेप का फासला है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं अगले सवाल। दो सवाल हमने बैक टू बैक किया है, दोनों ही खूबसूरत सवाल था। एक बेहतरीन सवाल देखिए, सवाल आखिर है क्या कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल होगा, इसको देखिए सवाल लग, ऐसा लगेगा सर शुरुआत कहाँ से करूँ, ये इस लेवल का सवाल है कि शुरुआत समझ नहीं आती है, करूँ कैसे करूँ। पढ़ते हैं।
बोला निश्चित समय के बाद, ये निश्चित समय दो साल, पांच साल, छह साल कितना मुझे नहीं पता, बट एक समय के बाद मूलधन और जो राशि है यानी कि यहाँ पे जो अमाउंट है, ठीक है, यहाँ पे मिश्रधन बोल सकते हो, राशि को यहाँ पे मिश्रधन ही बोल सकते थे, मूलधन और मिश्रधन का अनुपात जो है वो पांच अनुपात कितना बात रहा हूँ छः है। और आठ वर्ष के बाद यही अनुपात, यही प्रिंसिपल और अमाउंट यानी कि मूलधन और मिश्रधन का जो अमाउंट है वो रेशियो अब बढ़कर एक अनुपात दो हो गया। तो बोला सर रेट कितना होगा? यहाँ पर बड़ा आसान है, सिंपल इंटरेस्ट का एक कॉन्सेप्ट याद रखिएगा, प्रिंसिपल चेंज नहीं होती है, हर हर सिचुएशन में प्रिंसिपल आपका समान होती है, यानी कि प्रिंसिपल इक्वल होती है। ये फंडा अगर याद है तभी ये सवाल होगा, वरना आप नहीं कर पाएंगे। हम बोले ठीक है, प्रिंसिपल और अमाउंट का यहाँ पर रेशियो कितना दिया था? अरे सर ये तो पाँच अनुपात कितना दिया, छः। अब यही जो है सो बढ़ करके बाद में कितना हो जा रहा है सर, यही हो जा रहा है एक बटे कितना हो जा रहा है दो। तो मेरा ईबीआई प्रिंसिपल और क्या है, इसी का रेशियो है। हम बोले हाँ, आपको एक ही काम करना होगा, ये भी प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो ही तो है। क्या हमने बोला प्रिंसिपल सर बराबर होता है, तो अगर दोनों जगह प्रिंसिपल बराबर कर लिया जाए तो सवाल बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, सेकेंडों में सवाल सॉल्व हो जाएगा। देखिए तो सर प्रिंसिपल को हमेशा सौ मानने में ज़्यादा अच्छा होता है। बोले इसको सौ मानने के लिए क्या करना पड़ेगा, ऊपर नीचे बीस से क्या करना होगा, इंटू कर देना होगा, यानी ऊपर में क्या हो जाएगा सौ, तो ये क्या हो जाएगा एक सौ बीस। बहुत बढ़िया। अब यहाँ देख लो, इसको क्या सौ बनाने के ऊपर नीचे क्या करना होगा, डबल जीरो चिपका देना होगा। तो आप समझ सकते हो बहादुरों कि मानते हैं कि ये सौ रुपया कुछ निश्चित समय में एक सौ बीस हुआ होगा, लेकिन ये अगला आठ साल में यही तो एक सौ बीस जाके दो सौ हो गया होगा। कॉमन सेंस की बात है, प्रिंसिपल तो सही रहने वाला है, है ना। तो आप बोल सकते हो सर ये आठ साल में जो है सो एक सौ बीस से दो सौ हो गया, मतलब कितना ब्याज प्राप्त हुआ? आप बोलो सर अस्सी, लेकिन एक साल में कितना ब्याज प्राप्त होगा मुझे बताओ सर। एक साल में जो ब्याज प्राप्त होगा वो कितना होगा, दस, लेकिन किस पर, सौ पर। तो आपको सिंपल इंटरेस्ट में एक डेफिनेशन पढ़ाया हूं कि सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाली ब्याज को क्या बोलते हैं बहादुरों, रेट बोलते हैं। तो सौ रुपये पर एक साल में अगर दस मिल रहा है तो कॉमन सेंस की बात है कि रेट कितना होगा, दस परसेंट होगा। देख लो तो जो रेट चल रहा है बहादुरों दस परसेंट होगा। इससे बेहतरीन तरीका आपको नहीं मिलेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सौ रुपये पर एक साल में अगर दस रुपया मिला तो मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, दस परसेंट। तो इस तरीके से आप यहाँ पे आसानी से ऑप्शन को क्या सी को टिक करके आगे बढ़ सकते थे। तो इतनी की बेहतरीन सवाल को दो लाइन में कैसे बनाते हैं, उम्मीद करते हैं बात क्लियर रहा होगा। कॉन्सेप्ट याद रखिएगा कि यहाँ पे आपको प्रिंसिपल को यानी मूलधन को बराबर करनी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला एक और खूबसूरत सर देखिएगा, इस तरह के सवाल है रिसेंट जो है सो मेंस में आपको अलग अलग एग्जाम में देखने को मिल रहा है। तो ज़्यादातर जो क्वेश्चन मैं सेट करता हूँ जो मेंस में आ चुका है अलग अलग एग्जाम में, और जहां से आपकी सीजी क्वेश्चन टारगेट करते हैं वहां से सवाल मैं उठाता हूँ, कुछ ना कुछ कुछ सवाल खुद फ्रेम करता हूँ और इस तरीके से आपको एक पूरा सेशन में दे रहा हूँ कंपाइल। जो मेन्स पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको इंपॉर्टेंट देख सकते हैं। प्रीलिम्स में जो सवाल आया था मैंने ऑलरेडी कराया था, वहाँ पे सेशन थोड़ा आसान रखा था और उसी लेवल का सवाल आपको वहाँ पे देखने को मिला था, जो भी बच्चे ने प्रीलिम्स दिया होगा वो। बट जिस लेवल का मेंस कर रहे हैं उसी लेवल का आपको मेंस में भी देखने को मिलेगा। पिछले दो साल में अगर CGPSC या, या फिर सीजी के अंदर व्यापम के जो भी पेपर हो रहे हैं उसके लेवल में काफ़ी जो है सो इंक्रीमेंट देखने को मिला है, पिछले दो साल से बात कर रहे हैं तो। इसलिए अगर आप जिस लेवल से पढ़ाई कर रहे हो अब जरूरत है कि वहां से ऊपर उठिएगा और अच्छे लेवल के क्वेश्चन को लगाने का प्रयास करिए आप, ठीक। चलिए इस तरह सवालों को लेकर के देखिए बहुत ज्यादा पैनिक मत होना। बोला पांच हजार की जो राशि दो भागों में इस प्रकार विभाजित कर दिया जाता है, बांट दिया जाता है कि पहले भाग पर चार सौ एक बटे पाँच वर्षों के लिए छः सही दो बटे तीन परसेंट प्रति वर्ष की दर से जो साधारण ब्याज प्राप्त होगा वो दूसरे भाग के दो सही तीन बटे चार वर्षों के लिए चार परसेंट की दर से जो होगा उसका दो गुना होगा। हम बोले अच्छा उसका दो गुना होगा। हम बोले यहाँ पर सीधा पूछा क्या है, बोला दूसरे और पहले भाग का अनुपात क्या होगा। अब कई बच्चे क्या करेंगे, पहले भाग को x मानेंगे, दूसरे हजार को पाँच हजार माइनस एक्स। हम बोले इसकी कोई जरूरत नहीं है, सीधा सीधा जब यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट का रेशियो दे ही दिया है तो लो हम बोले सीधा सीधा निकाल देते हैं। हम बोले ठीक है। देखिए पहला जो सिंपल इंटरेस्ट होगा, ठीक है, जितना बोला उतना करो, पहला जो सिंपल इंटरेस्ट होगा वो दो गुना होगा किसका सर, दूसरा सिंपल इंटरेस्ट का, ठीक। हम बोले अच्छा चलो, पहला सिंपल इंटरेस्ट में हम लोग प्रिंसिपल को एक्स मान चुके हैं, ठीक है, अब कोई दिक्कत की नहीं। देखो एक्स और वाई का अनुपात हम कैसे एक लाइन में निकाल लेते हैं। ये पहले का टाइम कितना दिया बहादुरों, चार सही एक बटे पाँच, मतलब पाँच चौका बीस प्लस एक क्या होगा इक्कीस, तो सर ये क्या हो जाएगा इक्कीस बटे कितना हो जाएगा बहादुरों पाँच। इसका रेट देखिएगा छः सही दो बटे तीन परसेंट का मतलब है छः तीन अठारह प्लस दो बीस बटे तीन, क्या हो जाएगा ये सर बीस बटे तीन परसेंट, ये परसेंट रहने दीजिए कट जाएगा, बराबर ये दो गुना। आप समझिएगा अब सेकेंड सिचुएशन का प्रिंसिपल को हम वाई मान लेते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं होगा, नहीं मूलधन को वाई मान लिए। सर यहाँ पर रेट टाइम बोलोगे, हम बोले हाँ चार दूनी आठ प्लस तीन कितना हो गया ग्यारह बटे चार, यानी ग्यारह बटे चार साल। और रेट की अगर बात करते हैं बहादुरों तो सीधा सीधा चार परसेंट है। तो जितना कट्टम पिटी मचा सकते हो बिल्कुल से मचा मचा लीजिए और एक लाइन का आपका आंसर यहीं पे खत्म होता है। देखिएगा सर ये ये क्या परसेंट से परसेंट खत्म हो गया, सर ये चार से चार खत्म हो गया, बहुत बढ़िया। सर ये तीन से कटा दीजिए ना इसको कितना बार में, सात बार में। सर ये पाँच से कटा दीजिए ना सर ये चार बार में। हम बोले अच्छा तो सर दो से कराइए इसको दो बार में, यानी क्या हो जाएगा सर ये हो जाएगा चौदह, सात दूनी चौदह हो जाएगा ग्यारह, तो वाई को इधर ले आओ ना, तो यहाँ से क्या हो जाएगा एक्स अपन जो वाई होगा बहादुरों वो क्या हो जाएगा ग्यारह बटे कितना हो जाएगा सात दूनी चौदह। लेकिन ये नहीं पूछा था, ये पूछा था दूसरे भाग और पहले भाग का, मतलब दूसरे भाग को तो वाई माने थे ना, तो ये रेशियो आपसे क्या पूछा था वाई अपन एक्स पूछा था बहादुरों। इसका मतलब चौदह अनुपात ग्यारह कहाँ पर है, एक बार चेक कर लीजिए, एक लाइन में आंसर आ गया है, ठीक है, चौदह अनुपात ग्यारह, ऑप्शन नंबर सी जो राइट आंसर, ठीक। तो आपको क्या लग रहा है सवाल इतना डिफिकल्ट है लेकिन आपको समझना पड़ेगा तभी जाकर के बात बनेगी। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे बहादुर एक और खूबसूरत सवाल आ चुका है, देखते हैं सवाल क्या है। मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल करिएगा, आज के वनडे एग्जाम में इस तरह सवाल बहुत ज्यादा पूछा जा रहा है, ठीक है। चलो सवाल पढ़ें। देखो सिंपल इंटरेस्ट में ना दो केस को ध्यान रखिएगा, एक जब आपके सिंपल इंटरेस्ट दोनों समान हो और दूसरा जब अमाउंट सेम हो। ये दोनों सिचुएशन आपको हम पार्ट वन में पढ़ा चुके हैं, part one in the sense की प्रीलिम्स की जब बात कर रहे थे, ठीक है, बेसिक वहां पे कराया बेस पे हम सवाल। तो यहाँ पे इतना बोला कि देखो सर एक बा, क्या कि एक बाप ने एक लाख बीस हजार रुपया दो बेटे को इस तरह से बांट दिया गया है, है ना, एक बेटा का एज अभी चौदह साल है, एक बेटा का बारह साल है, इस तरीके से दोनों को बांट दिया गया एक लाख बीस हजार कि जब वो दोनों बेटा अठारह साल के होंगे तो उनके पास दोनों का क्या होगा, दोनों पास पैसा जो है सो जो अमाउंट है वो इक्वल अमाउंट हो जाएगा, यानी कि अगर हम जो भी दिए होंगे बढ़ करके दोनों पास क्या होगा इक्वल हो जाएगा अमाउंट, ठीक है।
तो जो बढ़कर होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिश्रधन बोलते हैं। हम बोले हाँ बिल्कुल सही है। तो सवाल बोला सर कितना कितना बांटा गया, ये बोला है। हम बोले ठीक है निकाल देते हैं। बाद एक बात मैं थ्योरी को पहले बताता हूँ कि अगर मान लो मिश्रधन बराबर हो, क्योंकि पैसा जो बाप देगा तो बढ़ेगा, क्योंकि एक चौदह साल है, एक पे तो अठारह साल होने में चार साल लगेगा, यानी उसके पास चार साल पैसा बढ़ करके, चार साल के बाद बढ़ करके जो भी रहा होगा, और एक बेटा का जो है सो बारह से अठारह पहुंचने में छः साल लगेगा, मतलब छः साल में बढ़ा होगा। तो जो बढ़कर होता है उसको अमाउंट होता है। जब भी कभी सिंपल इंटरेस्ट में अगर अमाउंट सेम बोले तो हर बार प्रूफ करने में टाइम खराब मत करिएगा, ठीक है। तो अमाउंट जब भी सेम हो तो मैं बता देता हूँ कि जो प्रिंसिपल का रेशियो होगा, कितना कितना पैसा दिया गया दोनों बेटे को, वो क्या होता है बताऊँ। बोले क्या, one upon hundred plus R one T one, ठीक है, अनुपात one upon hundred plus R two T two, ये फंडा याद रखिएगा, ठीक है। सर ये हंड्रेड क्यों हुआ? हम बोले क्योंकि तुमको पता है अमाउंट बराबर होता है principal plus P R T, तो पी पी कटा दिया एक्चुअली। तो डायरेक्ट ये बात याद रखिए, कभी भी बहुत काम देने वाला है कि कभी कभी अगर अमाउंट सेम दिया जाए बहादुरों, तो आप बोल सकते हो कि सर प्रिंसिपल का जो रेशियो होगा, अब तीन होता तो क्या होता, एक यहाँ पे और देते one upon hundred plus R three T three, अगर चार लोगों में बांटना होता तो यहाँ पे लिखते sir one upon hundred plus R four T four, समझ में आया कि नहीं? ठीक है सर, दो ही आदमी बोला था, आप चिपका दो सीधा सीधा। सबसे पहले पहला देखो इसका जो बेटा है ना, वो उसका टाइम कितना होगा टी वन, यानी सर देखो ये चौदह साल है, चार साल इस्तेमाल करेगा, मतलब ये चार साल तक पैसा रखेगा, यानी टी वन का मान चार साल। ये टी टू का मान बहादुरों कितना होगा, छः साल। और देखिए दोनों का रेट वन, रेट जो है सो यानी आर वन और are to जो है बहादुरों, वो रेट ये खुद ही बोल दिया है कि सर पाँच परसेंट, यानी कि ये जो है पाँच परसेंट है। अब देखो कुछ नहीं करना, रख दो, रेशियो आ जाएगा फटाफट से। चलिए सर ये वन अपन क्या हो जाएगा, ये हंड्रेड प्लस देखिए आर का मान कितना पाँच और टाइम कितना चार, तो चार पंचे कितना होगा बीस, तो यहाँ पे एक सौ बीस हम डायरेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लो सर ये हंड्रेड तो ठीक है, लेकिन इसका टाइम छः साल है और रेट पाँच है, छः पंचे कितना होगा तीस, तो यहाँ से आप बोल सकते हो सर क्या होगा तीस। यानी कि एक बात बताओ, ये एक बट्टे क्या होगा 120 बहादुरों, और ये एक बट्टे कितना हो जाएगा 130, ये जीरो जीरो कट जाएगा, रेशियो बदलना होगा क्योंकि आपको पता है कभी किसी रेशियो को आप पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिख सकते, ये बात आपको समझना होगा। रेशियो को हमेशा इंटीजर के फॉर्म में लिखा होगा। कल भी एक बच्चा रात में डाउट पूछा तो उसको ग्यारह बजे रात हम डाउट बताया हूँ कॉपी में लिख करके, उसका भी यही था, अगर बेसिक अच्छा होगा तो आप बना लोगे। पैसा बांटना था one by three one by two S M है ना, तो फिर बता दूं उससे क्वेश्चन तभी आप बना पाओगे जब ये पता हो कि फ्रैक्शन में कभी रेशियो नहीं होता लाइक, ठीक है। तो सर इसको मिटा दूं, हम बोले हाँ, तो यहाँ से मैं बता दूं कि P1 और P2 का रेशियो क्या होगा, तेरह इधर आ जाएगा और है ना बारह इधर, तो P1 और P2 का बेटा जो रेशियो होगा वो कितना होगा, तेरह अनुपात बारह होगा, और इसी में बांट देते हैं, देख लो, ठीक है। यहाँ तक सबको क्लियर हुआ कि नहीं? तो मैं इसको रफ कर रहा हूँ, जल्दी से इसको लिख लो। अब हम पैसा बांटने पे जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है। आइए अब हम पैसा क्या बांट रहे हैं, देखो आपने क्या निकाला सर, P1 और P2 का रेशियो सर आपने निकाल लिया था तेरह अनुपात कितना बोलो बारह, यानी पहले बेटे को तेरह रुपया मिला होगा, दूसरे बेटे कितना मिला होगा बेटा बताओ, छोटे वाले को बारह, यानी टोटल बांटा कितना पैसा सर, टोटल पैसा पच्चीस रुपया था, बांट दिया बाप ने। सवाल बोला सर पच्चीस नहीं है, एक लाख बीस हजार है। हम बोले अच्छा, तो बेटा इस पच्चीस का मान आप एक लाख बीस हजार के क्या कर लोगे, बराबर करोगे, तो यहाँ से जब कैंसिल करोगे तो एक का मान कितना हो जाएगा बोलो अड़तालीस सौ, और एक का मान बहादुर अड़तालीस सौ होगा। तो बोला सर बताओ सर छोटे बेटे कौन होंगे, तो छोटे बेटे का आपको सेकेंड वाला था ना जिसका एज कम है, तो सर उसको बारह का मान निकाल दो, तो हम बोले बारह का मान निकाल देंगे, तो कुछ मत करिए अड़तालीस सौ को आप बारह से क्या कर दो मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, आंसर आ जाएगा जीरो जीरो संतावन है ना, देखो यहाँ पे बर देखो बर अठी छियानवे का कितना हो जाएगा छः, बर अठी छियानवे <clears throat> छः कैरी कितना हो जाएगा नौ, बर चौक अड़तालीस और नौ संतावन, संतावन हज़ार छः सौ रुपया एक लाख बीस हज़ार में किसको दिया होगा, छोटे वाले बेटे को। ऑप्शन कहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर, ठीक है। तो बहुत ही उम्दा सवाल था, इसको जरूर पढ़ के जाइएगा, इस कॉन्सेप्ट पे काफी सवाल बना है और उम्मीद है कि पेपर वहां पे फ्रेम कर सकता है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ चुका बहादुर, एक और खूबसूरत सवाल देखिएगा। इस तरह की सवालों जब आती है तो बच्चे को लगता है शुरुआत कहां से करूं। देखिएगा सारे क्वेश्चन मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर पढ़ के जा रहे हैं मुझे नहीं लगता दिक्कत जाएगा, ठीक है भाई। अगर फिर भी मैं बता दूं कुछ बच्चे अगर इसके बावजूद लगता है नहीं सर मुझे बेसिक से मैथ पढ़ना है, तो आप लोग के लिए सी सेट में पढ़ाया अठारह लेक्चर CGPSC प्रीलिम्स के लिए, एक बार वहां पर भी जाकर के तुम अपनी बेसिक को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। वहां पर हम जितना टॉपिक पढ़ा दिए अगर उतना पढ़ लेंगे तो मेंस क्या कोई भी एग्जाम में बैठ जाएंगे तो सवाल आप गलत नहीं कर सकते। जो सी सेट का मैं क्वेश्चन कराया हूँ आधा ना, हाँ, तो वो लेकिन वहाँ पे कंप्लीट नहीं है क्योंकि वो टाइम उतना था नहीं, अठारह लेक्चर में जितना हो सकता था मैक्सिमम मैंने प्रयास किया आपको क्या करने का, वहाँ पे मैक्सिमम कवर कराने का, लेकिन बहुत सारे टॉपिक वहाँ पे हुआ नहीं है, इसलिए चलो पढ़ते हैं। बोला सर यदि ए ने, दो व्यक्ति ए और बी है, ए ने एक्स परसेंट पर पी रुपया उधार लिया, जो पैसा उधार लेते हैं उसको प्रिंसिपल बोलते हैं, मतलब ए का जो प्रिंसिपल है वो पी है और इसका दर कितना बेटा एक्स परसेंट। बी ने वाई प्रतिशत की दर से बेटा क्यू जो है उसे उधार लिया और यहाँ पे ब्रैकेट में दिया दिया कि क्यू जो है सो पी से क्या बेटा बड़ा है, ठीक है। अब बोला कि एक ही समय पर, यानी कि समय एक ही है तो उधार ले लिया, बहुत बढ़िया, तो कितने वर्षों के बाद उनके ऋण की राशि बराबर हो जाएगी, यानी कि वही बात है कि सर सिंपल इंटरेस्ट ये बराबर राशि बोल रहा है ना, amount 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 बराबर करने की बात कर रहा है, रुक जाओ, जब अमाउंट बराबर करने की बात कर रहा है तो आपको पता है ना अमाउंट जो बराबर करेंगे, लेकिन पिछला सवाल अभी जो था वही सवाल ये भी है, तो अमाउंट जो बच्चे नहीं पता बताता हूँ, अमाउंट बराबर क्या था, प्रिंसिपल प्लस जो है सिंपल इंटरेस्ट, और सिंपल इंटरेस्ट को क्या लिखते हैं P R T upon hundred, ठीक है बेटा, ये देख लो, ये P P plus P R T upon hundred जो होता है क्या होता है अमाउंट होता है, यही बात समझाना चाह रहे थे। चलिए यहाँ पे बना दूं, हम बोले हाँ, तो सर ये प्रिंसिपल तो हम लोग क्या मान लेंगे, सौ नहीं मानना क्योंकि प्रिंसिपल ये बोल दिया पी, तो आपको क्या करना होगा पी लेना पड़ेगा, ठीक ठीक ठीक। चलो प्रिंसिपल पी है और पी आर, आर इसका कितना बेटा, ये एक्स है और इसका टाइम कितना है, टी है, है ना, गुना लगा दो यहाँ पे साइन, यानी पी एक्स टी अपॉन क्या हो जाएगा हंड्रेड बराबर दूसरा अमाउंट, लेकिन दूसरा अमाउंट के लिए प्रिंसिपल चेंज हो चुका है, वो क्यू बोल रहा है। बोले अच्छा, तो क्यू प्लस क्यू इंटू इसका रेट वाई है और इसका टाइम कितना टी है और बटे कितना होगा बेटा सौ होगा। तो इसको एक लाइन सॉल्व कर दूँ, हम बोले क्या सर ये हंड्रेड इधर इंटू हो जाएगा तो क्या होगा, हम बोले हंड्रेड पी होगा और प्लस ये पी एक्स टी होगा और ये सौ और सौ आप चाहो तो एक एक लाइन सॉल्व करके कटा सकते हो। अब ये कटा दिया मैंने, यहाँ नहीं एक लाइन के बाद कटाना चाहिए क्योंकि जो ओवरऑल यहाँ पे सौ आएगा उसका कट जाएगा। मैं अब ये कटा दिए तो समझ जाना इतना होशियार आप हो। ये हंड्रेड यहाँ पे आ जाएगा तो क्या होगा हंड्रेड क्यू। कैलकुलेशन में वो थोड़ा सा फास्ट करता हूँ बेटा, है ना, कैलकुलेशन में थोड़ा सा टाइम कम देते हैं हम, ठीक है। ये क्यू, ये वाई और ये टी, देखो अब यहाँ पे हंड्रेड आना चाहिए ओवरऑल, तो हम पहले कटा दिए, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो यहीं पर इस केस का इस्तेमाल करोगे कि Q जो है सो P से बड़ा है, तो जब Q बड़ा है तो देखो बेटा Q में क्या करना है, ये हंड्रेड Q में ये हंड्रेड P को घटाना पड़ेगा आपको, ये आपको समझना पड़ेगा, समझ में आया कि नहीं। और ये इसको इधर लाओ, इसको इधर लाओ, ठीक है। तो यहाँ से पी एक्स टी माइनस ये क्यू वाई टी लाए, लेकिन आपको हंड्रेड क्यू में हंड्रेड पी को घटा देना पड़ेगा, ठीक है बेटा। आ जाओ, अब यहाँ पर हमको टाइम चाहिए, टाइम को कॉमन कर लेता हूँ। देखो यहाँ पे टाइम कॉमन कर लेते क्या बचेगा सर, यहाँ पे बचेगा पी एक्स माइनस का क्यू वाई, और यहाँ पर बेटा हम हंड्रेड कॉमन कर रहे हैं तो क्या बच रहा है क्यू माइनस का पी। हमसे पूछा था टाइम, तो टाइम पूछा था P X minus Q Y यहाँ पे क्या कर रहा है, भेज दो उधर ना, तो सर भेज दें, हम बोले हाँ। तो बेटा यहाँ पे टाइम बराबर जो होगा देख लो यहाँ पे सर ये हंड्रेड माइनस क्यू माइनस का पी और अपन में जो होगा वो पी एक्स माइनस का क्यू वाई। देखिए इस लेवल के सवाल जो है सो मेंस में आता है, एक बार देख लीजिएगा। Option number A is right answer. तो जब तक आज के टाइम में आपके मेंस के लिए बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक दिक्कतें जाएगी, ठीक है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट उम्मीद करते हैं अच्छे सवाल थे। आइए और फिर बोलते हैं सवाल आपके पास नहीं मिलेगा, आप जो बुक बना रहे हैं आसपास के लोकल बुक उसमें बिल्कुल भी इस तरह लेवल का सवाल नहीं मिलने वाली है। अगर आपको बेहतरीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है तो अपने दोस्तों जरूर बता देना कि मिथुन सर अभी सीरीज लेकर के आ रहे हैं मेंस के लिए। मैंने हम लोगों ने आपकी प्रीलिम्स की हेल्प किया, अब आप लोगों को मेंस में हेल्प कर रहा हूँ, लेकिन आपको वर्दी लेना ही लेना है। वर्दी जो है सो वर्दी के लिए पढ़ना आपको, समय है कि नहीं। जब मुझे पता है कि मम्मी पापा का सपना यहीं से पूरा होगा तो वर्दी ही के लिए ही काम करो आप, दिन रात आपको वर्दी नजर आनी चाहिए। ज़्यादा दिक्कत जा रहा तो वर्दी खरीद करके जहाँ तुम पढ़ते हो वहाँ टांग दो, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है भैया अगर हम हजार रुपया इधर उधर खर्च ना करके वर्दी खरीद लेंगे, ताकि वो वर्दी आपको एक मोटिवेशन देगा, समझ में आया कि नहीं। मेरा सीधा मानना है जो चीज़ चाहिए उसमें डूब जाओ। तुम ये मान लो कि भैया जहां पढ़ते हो वहीं पे वर्दी मस्त एसआई का टांग दो, नहीं पैसा तो कैप वर्दी एसआई का जो कैप है वो खरीद के वहां लगा दो, ताकि जब जब वो देखोगे आपको लगेगा मुझे चाहिए ही चाहिए, और जब तुमको कोई चाहिए वो चीज़ होता है तभी तुम पढ़ते हो, समझा कि नहीं। तो उम्मीद करते हैं बात क्लियर आओ। अगला सवाल बात रहा हूँ, उससे पहले एक बात बता देता हूँ कि देखो छत्तीसगढ़ में जैसे मैंने पहले भी कहा, कई बच्चे इस पर नेगेटिव भी कमेंट कर रहे थे देखो ये पब्लिसिटी नहीं है, <clears throat> पब्लिसिटी नहीं है। हम चाहते हैं कि बस छत्तीसगढ़ के अंदर भी पता चले कि भारत सरकार का कोई एग्जाम होता है और हम लोग उसको क्वालिफाई कर सकते हैं, बस ये बात बच्चे को पता चले। इन्फॉर्मेशन बहुत कमी है छत्तीसगढ़ के अंदर। एसएससी बैंक और रेलवे को लेकर के बच्चे उतना जानकारी रखते नहीं है, मुझे लगता है रखनी चाहिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ के बच्चों आदमी के अंदर मेहनत करने की क्षमता कम नहीं है। मैं देखता हूँ जब लाइब्रेरी में पंद्रह पंद्रह घंटे बिताते तो मुझे लगता है कि यार ये सब बच्चे कुछ भी कर सकता है। तो उसी चीज़ को लेकर के अब एसएससी की एक अलग से टीम बना दिया गया है, Competition Community पूरे छत्तीसगढ़ के अंदर एसएससी व्यापम और रेलवे थी, रेलवे और बैंक का अलग से बैचेज ला रही है। इसका याद रखिएगा डेट पंद्रह मार्च से। ये अगर आपका कोई छोटा भाई बहन हो, आप हो, अगर मान लगता है कि सर, क्योंकि ये सेक्टर में ऐसा है कि तीन महीने के अंदर सिलेक्शन होना है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। एसएससी छः महीने के अंदर आप सेलेक्ट लेके चले जाओगे, सिलेक्शन होगा ही होगा आपका। अब होता क्या है लोगों को पता नहीं है। अगर आपके घर में कोई टेंथ पास कर लिया तो उसको लगता है यार हम बिना ग्रेजुएशन का कोई नौकरी है क्या मार्केट में, लेकिन गलत बात है। तुम टेंथ के बाद भी चालीस पैंतालीस हज़ार कमा सकते हो, याद रखिएगा। बीएसएफ में जा सकते हो, है ना, सीआईएसएफ में जा सकते हो, सीआरपीएफ में जा सकते हो, आईटीबीपी में जा सकते हो, सोचिए एमटीएस में क्वालिफाई करके जा सकते हो टेंथ के बाद ही। तो आप अपने भाई बहन को इस बात का जानकारी जरूर दीजिएगा कि अब टेंथ पास करके भी फॉर्म भर सकते हैं गवर्नमेंट जॉब का और आप गवर्नमेंट जॉब ले सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद भी जा सकते हैं, ग्रेजुएशन तक वेट करने की जरूरत नहीं है। अगर आप में से भी कोई बच्चा लगता नहीं सर हमारे पास अभी तीन महीना कोई काम नहीं है, तो आप भी आकर के एसएससी बैंक और रेलवे ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी मैथ्स की और रीजनिंग की उस लेवल को प्राप्त कर सकते हैं जो एग्जाम में पूछा जाता है। और यहाँ पे बात इसलिए कि देखो दस बारह एग्जाम हर, हर साल बैंक लेती है, ये मिस नहीं होता है। दस एग्जाम ऑलमोस्ट जोड़ोगे तो एसएससी भी लेती है। तो ये मान लो कि इतने नंबर ऑफ एग्जाम है कि आपको वेट नहीं करना पड़ेगा, हर एक महीने के बाद आपको एग्जाम मिलेगा, समझा कि नहीं? उम्मीद करते बात क्लियर होगा। तो इसका डेट याद रखिएगा पंद्रह मार्च से हमारे चारों सेंटर पर एसएससी रेलवे बैंक का क्या कर रहा है, बेचे जा रही है। इसके बावजूद कोई दिक्कत तो हमसे आकर के मिल सकते हैं, या तो एक कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है दोस्त। अब क्या है कि इसके एक टेस्ट सीरीज, ये टे, मेगा टेस्ट, ये मेगा टेस्ट को कोई बच्चा बोल रहा है कि नहीं सर ये पब्लिसिटी कर रहा है, बेटा इसमें हमें क्या पब्लिसिटी होगा मुझे बताओ। ये अगर तुम यहाँ पे मेगा टेस्ट में पार्टिसिपेट करोगे या प्राइज जीत के जा रहे हो तो प्राइज में इसमें क्या क्या कोई दिक्कत है बताओ। आप कोई बच्चा बोल रहे थे कल मैं कमेंट पढ़ रहा था सर इस फी में डिस्काउंट देते, अरे भैया इसका फी ही बहुत कम है यार, जितना जितना तुमको पीएससी में डिस्काउंट है उतना तो एसएससी बैंक तुम पढ़ के चले जाओगे, इतनी इसकी फी कम है, उसमें फी में डिस्काउंट क्या दूं मैं समझ नहीं आ रहा है भाई। तो मान लो फी में तुमको दो हज़ार का डिस्काउंट होगा, ये टैबलेट तुमको नहीं मिल पाएगा दो हज़ार में ना यार, समझो। तो भाई इस मेगा टेस्ट में जरूर पार्टिसिपेट करिए। चौदह मार्च को मेगा टेस्ट हम लोग कंडक्ट करा रहे हैं, समझ आया कि नहीं? चौदह मार्च को आप किसी फील्ड के बच्चे हो आप इसमें जरूर पार्टिसिपेट करिए, अगर प्राइज जीत करके जा सकते हैं, ठीक है। आपके इसमें जीएससी पूछे जाएंगे, आपका एप्टीट्यूड पूछा जाएगा, ठीक है भाई, रीजनिंग भी रहेगा, इंग्लिश भी रहेगा, तो इसमें पार्टिसिपेट करिएगा और टॉप फिफ्टी में आने वाले प्राइज आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए टॉप थ्री वाले प्राइज आपको टैबलेट दिया जाएगा, बाद चार से बीस तक आपको बुक्स और मटेरियल दोनों दिया जाएगा, और इक्कीस से लेकर पचास तक को आपको क्या दिया जाएगा, बाद बैग दिया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं बात क्लियर होगा, जरूर चौदह मार्च को पार्टिसिपेट करिए। आइए हम लोग सीधा अब Compound Interest को रुख करते हैं, बाद Compound Interest का बेहतरीन सवाल के साथ आपके साथ मिल चुके हैं। आइए बात करते हैं।
ये जो सवाल है Compound Interest का, समझने का प्रयास करिए। अब यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट की कहानी खत्म होती है, अब हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज की बात करने जा रहे हैं। क्या इस सवाल को देख सकते हैं? एक निश्चित राशि आपने चक्रवृद्धि ब्याज पर रख दी है बैंक में, दो वर्ष के बाद ये पैसा बढ़कर 650 हो गया बहादुरों, और चार वर्ष के बाद ये पैसा छह सौ छिहत्तर रुपया बढ़कर के हो जा रहा है। तो बताइएगा कि मूलधन क्या करिए, मूलधन क्या मतलब कितना पैसा रखे थे आप, बढ़ करके हो गया मतलब समझ में आता है। हम बोले हाँ, बेहतरीन सवाल। हमने बोला देखो भाई पी रुपया बैंक में जमा कर दिए थे हम लोग, पी रुपया मान लो जमा किए थे, तो दो साल के बाद ये 650 हो जाएगा बढ़ करके, ठीक है। अब अगला दो साल में देखो यहाँ पे टाइम लिखा है दो साल, और ये चार साल के बाद हो जाता है कितना, 676। मेरा एक सवाल है, अगर चार साल के बाद हो जाता तो यही बोलो ना कि जब ये दो साल में इतना हो गया तो यही 650 जो है सो अगले दो साल में 676 हो जाएगा, तो इसमें क्या गलत है, बात तो बराबर है, दो और दो चार साल तो हो ही गया। अगर हम 650 को ही अगले दो साल में 676 कर दे या इसी पी को जो है सो चार साल में 676 कर दे, बात तो बराबर है। बस Compound Interest में आपको यह समझना होगा कि अगले साल का अमाउंट, मान लो इस साल का जो लास्ट में जो अमाउंट बनेगा वो दूसरे साल के लिए प्रिंसिपल का काम करता है, समझे कि नहीं, और दूसरे साल के अंत में जो अमाउंट होगा वो तीसरे साल के लिए प्रिंसिपल का काम करता है। तो यहाँ पे आसानी से बोल सकते हो कि सर देखो ये दो साल के बाद ये जो अमाउंट है, लेकिन ये अगला दो साल के लिए प्रिंसिपल का काम करेगा। तो यहाँ पर जब टाइम इक्वल आप ये बता सकते हो कि सर हर दो साल के बाद हमारा प्रिंसिपल अमाउंट में किस रेट से बदल रहा है, आप आराम से बोल सकते हो। देखो इधर भूल जाना आप, यहाँ देखो सर 650 रुपया रखे बैंक में और दो साल में 676 हो गया, तो क्या ये दो साल का रेट नहीं पता चल जाएगा? क्या कौन सी रेट सर? हम बोले जिस रेट से प्रिंसिपल अमाउंट में बदल रहा है। तो यहाँ से हम डायरेक्ट एक रेट पता कर सकते थे कि देखो सर 676 और ये कितना हो जाएगा 650, ठीक है। हम बोले हाँ। अब क्या करना होगा? हम बोले कुछ नहीं करने की जरूरत है, इसको कटा देना। जब कटाओगे तो कितना होगा, छब्बीस बटे कितना हो जाएगा ये पच्चीस। हम बोले हाँ, छब्बीस बटे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। अब इसको कटाने की जरूरत है क्या? बोले कटाने की कोई जरूरत नहीं है। छब्बीस का स्क्वायर और छब्बीस से इसको हम कटा दिए, ठीक है दोस्तों। अब समझो अब क्या होगा सर, रेट पता चल गया। बोले क्या रेट पता चल गया सर, इसी रेट से जो है सो, इसी रेट से जो है सो दो साल में जो है सो हमारा क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल जो है सो अमाउंट में चेंज हो रहा है। बोले बहुत बढ़िया। तो इसी बात पे यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, ये बता सकते हैं कि यही प्रिंसिपल का जो है सो इसका रेट पता चल गया। अगर इसको छब्बीस बटे पच्चीस से हम इसको क्या करेंगे, इंटू कर देंगे, तो यही जो है सो अमाउंट बन जाएगा और किसके बराबर हो जाएगा, छः सौ पचास। तो छब्बीस से करा दीजिएगा कितना, पच्चीस बार में, तो अगर पच्चीस और पच्चीस कर देंगे तो आपने जो पैसा रखा होगा वो कितना रखा होगा, छः सौ पच्चीस रुपये रखा होगा। ऑप्शन नंबर बी जो राइट आंसर अब यहाँ पे देख सकते हैं। तो कितना सिंपल सवाल था, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हमने दो साल का रेट निकाल लिया और वही यहाँ पर भी दो साल है, तो उस प्रिंसिपल में क्या किया, हम दो साल का रेट से मल्टीप्लाई कर दिए, सीधा सीधा क्या बन गया, अमाउंट बन गया, ठीक है। उम्मीद करते हैं बातों बातें क्लियर होगा। ये अगले सवाल की ओर रुख करते हैं। आप Compound Interest शुरू कर चुके हैं, Compound Interest की बेहतरीन सवाल की ओर रुख करते हैं। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पे, देखिए क्या है। देखिए अब रेट निकालने में इससे बेहतरीन सवाल आपको क्या मिलने जा रही है, इससे बेहतरीन सवाल आपको कहां मिलेगा मुझे बताओ। यहाँ पे क्वार्टरली का भी इस्तेमाल हुआ बहादुरों, और क्वार्टरली के साथ साथ रेट भी निकलवाए हैं। आइए पढ़ते हैं सवाल, तब समझ में आएगा आपको।
ठीक है, ठीक। बोला सर किस पर, किस दर प्रतिशत से बोल रहा है, यानी किस रेट से बत्तीस हजार रुपया रखे, नौ वर्ष में जो है सो पाँच हजार चौवालीस रुपया का जो है सो ब्याज मिला चक्रवृद्धि ब्याज की, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से। लेकिन ये साफ साफ बोल दिया कि सर ये हमारा दर बढ़ रहा था वो तो हमारा क्या है क्वार्टरली था। हम बोले सर त्रिमाही था, हम बोले हाँ। तो बताओ सर रेट क्या होगा। सबसे पहले मुझे बताओ क्वार्टरली मतलब त्रिमाही में दो परिवर्तन होता है और ये परिवर्तन मैं आपसे जानना चाहता हूँ, ठीक है। पहला परिवर्तन जो होता है बेटा देखो, पहला परिवर्तन जो होगा सर वो टाइम में होता है। देखो पहला परिवर्तन टाइम, टाइम क्या होता है चार गुना हो जाता है, ठीक है। नौ गुने चार मतलब कितना हो जाएगा बात रहा हूँ छत्तीस मंथ हो जाता है। और छत्तीस मंथ का मतलब बता दूं क्या होता है सर, ये तीन साल होता है। तो यहाँ पर टाइम तो तीन साल मिल गया और रेट ही पूछा तो रेट में जो भी आएगा उसको हम लोग क्या कर लेंगे, वापस चार से इंटू कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअली रेट को चार से भाग देते हैं, ठीक है। तो हमें आपको क्या चाहिए समझ लो, हम को चाहिए प्रिंसिपल और हमको अमाउंट चाहिए। तो सर प्रिंसिपल तो बत्तीस हज़ार रुपया दिया था, देखिएगा ध्यान से, हम बोले हाँ। अब देखा कि अगर हम दो प्रिंसिपल में अगर रेट को जोड़ देते हैं क्या मिलता है अमाउंट, समझ में आया कि नहीं। अगर पाँच हजार चौवालीस रुपया अगर ब्याज प्राप्त हुआ है तो आप सीधा सीधा बोल सकते हो ना यार क्या कि सर बत्तीस हजार प्लस क्या होगा पाँच हजार चौवालीस जोड़ दें तो साफ साफ बोल सकते हैं सर सैंतीस हजार चौवालीस जो है सो क्या हो जाएगा आपका सर ये अमाउंट हो जाएगा, ठीक है। अब बहादुर मुझे एक बात बताओ कि आप बोल सकते हो सर तीन साल के बाद ये राशि इतना हो गया, हम बोले हाँ, लेकिन अब हम लोग को जब भी रेट निकालना होता है तो वापस एक साल पे आना पड़ता है। ये कॉन्सेप्ट पे बहुत सवाल करा चुका हूँ प्रीलिम्स में, इसमें किसी बच्चे का डाउट जाए तो जो प्रोसेस बता रहा हूँ उसको एक बार रिकैप भी करा रहा हूँ मैं, वही बात वहां पे बताया था वही बात यहाँ बता रहा हूँ। क्या कि अगर प्रिंसिपल और अमाउंट दिया जाए और ये तीन साल के बाद की बात है, हम बोले हाँ, तो अगर रेट चाहिए आपको तो वापस आ जाओ एक साल पे, और वापस आने के लिए आपको यहाँ पे क्यूब रूट करना पड़ेगा। अरे सर स्क्वायर रूट क्यों नहीं कर रहे हो? हम बोले अगर समय दो साल होता तो हम यहाँ पे स्क्वायर रूट करते, लेकिन समय अगर बात रहा तीन साल है तो क्यूब रूट करना पड़ेगा। हम बोले अच्छा ऐसा है, हाँ। तो सबसे पहले आपको क्यूब रूट करने से पहले मैं एक बात बताया था कि इसको पहले कैंसिल आउट कर लो चार से, चार से कैंसिल आउट करेंगे ये हो जाएगा आठ हज़ार, और इसको चार से करा दें नौ चौका छत्तीस है ना, चार दूनी आठ और ये चार छह चौबीस और चार का एक मतलब इकसठ। आप बोल सकते हो सर ये आफ्टर थ्री इयर्स, ये तीन साल के बाद बहादुर, आप बोल सकते हो सर ये तीन साल के बाद, ठीक है, आप समझो। अब एक साल पे लाने के लिए आपको क्यूब रूट करने की जरूरत है, तो जैसे हम इसका क्यूब रूट कर देंगे आपका मामला खत्म, तो अब अगर रेट तुरंत निकल जाएगा, ठीक है। हम बोले अच्छा ठीक है निकल जाएगा, क्यूब रूट कर लेंगे। अब यहीं पर आपको क्यूब रूट और स्क्वायर रूट आना चाहिए। सर ये तो हमारा बीस हो जाएगा, हम बोले हाँ, और ये हमारा क्या हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा। अब ये कब, एक साल के बाद, आफ्टर वन ईयर। तो बहादुर यहाँ से रेट निकल गया, लेकिन जो रेट निकलेगा वो क्वार्टरली निकलेगा। इसी पर इस बार CGPSC ने सवाल पूछा था, लेकिन वो आसान सवाल था, ये थोड़ा डिफिकल्ट सवाल है। अब मेरा एक सवाल है कि देखो बेटा बीस रुपया तुम बैंक में रख रहे हो, कितना हो गया इक्कीस, तो कितना ब्याज मिला आपको एक रुपया, किस पर, बीस पर, और गुने सौ कर लो क्योंकि रेट परसेंटेज में चाहिए। तो आप बोल सकते हो सर पांच परसेंट जो है सो हमें यहाँ पे मिल रहा है पर क्वार्टर, पर क्वार्टर, यहाँ पर पर एनएम मत बोल देना, ठीक है भाई। आपको यहाँ पे जो रेट है पांच परसेंट पर क्वार्टर, लेकिन ये तो पूछा एनएम में, सर हमको पर, पर एनम में बता दो रेट। हम बोले अच्छा, तो रेट जब पर एनम में पूछा है बेटा तो क्वार्टर से फिर एनम में जाने के लिए क्या करना पड़ता है, चार से गुना करना पड़ेगा, क्योंकि ये हर तीन तीन महीने का रेट है। तो सर यहाँ से फाइनल जो रेट होगा बेटा वो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे सर, यहाँ पे एक क्वार्टर में अगर पाँच है तो चार से गुना कर देंगे तो ये बीस परसेंट क्या हो जाएगा, पर एनम हो जाएगा। तो गलती मत करिए, मैक्सिमम बच्चे जो है सो पाँच परसेंट मार के गलत करेगा, लेकिन सही आंसर क्या हो जाएगा, बीस परसेंट। तो इस लेवल के सवाल को प्रैक्टिस आपको करना ही पड़ेगा, कोई उपाय नहीं है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे एक और खूबसूरत सवाल आ चुका है, देखते हैं सवाल को क्या करेंगे। इस तरह के सवाल में बहुत ज्यादा जो है सो फ्रिक्वेंटली अलग अलग एग्जाम में पूछा जा रहा है, इसलिए इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। आइए हम देख लेते हैं सैंपल पेपर आखिर है क्या इसका। देखिए ध्यान से क्या बोला कि सर दो साल का सिंपल इंटरेस्ट जो है सो बहादुरों चौरासी सौ रुपया है। अच्छा यहाँ पे इसका ऑप्शन एक और लिखता हूँ, इसका ऑप्शन यहाँ पे गलत है ना, गलत मतलब यहाँ पे और ऑप्शन है छह परसेंट, ठीक है, एक और परसेंट यहाँ पे लिख लीजिएगा, है ना, इस सवाल में यहाँ पे एक और ऑप्शन छह परसेंट लिख लीजिए, ठीक है। अब बोलो सर दो साल का सिंपल इंटरेस्ट चौरासी सौ है और दो साल का Compound Interest यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज दिया क्या एट सिक्स फोर टू। तो बोला सर किस परसेंट का द रेट ऑफ बताओ, रेट ऑफ बोलो कि इंटरेस्ट क्या होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट यानी कि दर बताओ। हम बोले अच्छा बता रहे हैं। जैसे दो साल बोला बेटा हम दिमाग में चलाता कि देखो दो साल का मतलब दो लाइन ड्रॉ करो फिर एक लाइन पे रुक जाओ। और इस फिर मैं बोलना चाहूंगा कि ऐसे सवालों के लिए आपको कॉन्सेप्ट एक ही होता है बहादुरों कि सिंपल इंटरेस्ट हर एक साल का सेम होता है। अगर हमारा दो साल का सिंपल इंटरेस्ट दस रुपया है मतलब एक एक साल का कितना होगा, पाँच पाँच रुपया होगा। इस बात को समझ आना पड़ेगा। तो जैसे ये बोला सर दो साल का साधारण ब्याज जो है चौरासी सौ है, इसको बांट दो, क्योंकि पहले वाली कॉलम हमेशा सिंपल इंटरेस्ट को दिखाने का काम करती है। तो ये हो जाएगा हमारा forty two hundred, forty two hundred. देखो फाइनली तुम जोड़ो चौरासी सौ नहीं हो गया, हाँ चौरासी सौ, तो कितना ज़्यादा है, तो सर चौरासी सौ घटा दो ना, हम बोले हाँ, तो दो सौ बावन ज़्यादा है, तो ये क्या हो जाएगा दो सौ बावन हो जाएगा। अगर आपको याद होगा तो जब सिंपल इंटरेस्ट पढ़ा रहे थे आप लोग बेसिक से, Compound Interest पढ़ा रहे थे बेसिक से, वहाँ पर ये बात समझाए भी थे कि इसको जोड़ेंगे कितना हो जाएगा चौरासी सौ हो जाएगा, हम बोले हाँ, इसको जोड़ेंगे दो सौ बावन और इन दोनों को जब जोड़ते हैं बहादुरों तो क्या होगा टू है ना eight six eight six five two होता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं सिंपल इंटरेस्ट। देखो याद आ गया कि नहीं आ गया, हाँ, लेकिन फिलहाल इसको वेरीफाई करने की जरूरत नहीं है। अब बस हमको रेट निकाला, हम बोले बड़ा आसान है, इसको भरते थे बाद में इसको बगल वाला छोड़ देते थे, याद है कि नहीं, और इसके ऊपर बयालीस सौ है और बयालीस सौ का ही आर परसेंट का मान कितना होता था बहादुरों सर दो सौ बावन होता था। अगर पाँच परसेंट रेट होता था तो हम बयालीस सौ का पाँच परसेंट से भरते थे, अगर दस परसेंट रेट होता बहादुरों तो इस बयालीस सौ का दस परसेंट भरते, लेकिन मुझे रेट नहीं पता, तो रेट कैसे निकलेगा देख लो यहाँ पे फटाफट से। तो बयालीस सौ का आर परसेंट है ना बराबर कितना होगा दो सौ बावन। आ गया नहीं एक लाइन में देखो, परसेंट से डबल जो कटा देना, बयालीस गुने छः कितना हो जाएगा दो सौ बावन, मतलब यहाँ पे जो रेट हो जाएगा वो छः परसेंट होगा, six percent per annum is right answer. तो बड़ा खूबसूरत सवाल था, देख सकते हैं आप, बहुत आसानी से कर सकते थे, ठीक है। तो क्या होगा six percent is right answer, option number A. कुछ नहीं करने के, एक लाइन में सवाल अगर इक्वेशन से करोगे तो आपको बहुत लंबा चला जाएगा, और इक्वेशन से करके आप मैं बता दूं ऑनेस्टली बताओगे कि इक्वेशन से करके बेसिक तरीके से करके क्या लगता है आपको दो घंटे में सौ क्वेश्चन कर ले जाओगे आप? बताओ, अगर आप कर ले जाओगे तो बता दो। और जो फैकल्टी बेसिक से अभी भी पढ़ा रहा है और ये एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि कोई बच्चे में कमेंट देखता हूँ कि सर आप बहुत बेसिक से नहीं पढ़ा रहे हो। अरे भैया इस अप्रोच से सवाल बन रहा है तो बेसिक से बनाने की क्या जरूरत है बताओ। तो, तो अगर आप एज ए फैकल्टी भी हो, मैं आपको बताता हूँ यहाँ से कि अगर आप फैकल्टी भी हो, अगर आप भी अगर एसआई मेंस का पेपर दे रहे हो तो आपसे भी नहीं बना पाओगे। अगर आप बेसिक से क्वेश्चन बनाते हो तो मैं चैलेंज करता हूँ आपसे सवाल नहीं ले पाएगा। तो आप फैकल्टी रहो या कुछ भी रहो, अगर आप साठ क्वेश्चन भी नहीं बना पाओगे सौ में से, है ना, अगर आप इस अप्रोच को नहीं फॉलो करते हो तो। तो इसलिए अगर आप है तो आप पढ़ करके बच्चों को पढ़ाना शुरू करो बेहतरीन अप्रोच के साथ। बच्चे को जैसे पढ़ाते हो वैसे उसकी आदत लग जाती है। और ये छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा इशू है चल रहा है, तो मैं इसको बदल दूंगा, मैं फिर चैलेंज करता हूँ। आप सी सेट में देखिएगा मैं किस लेवल से पढ़ाया हूँ, आप मेरे एसएससी का वीडियो देखिएगा वो समझ में आ जाएगा मैं किस लेवल से पढ़ाया हूँ और किस अप्रोच से पढ़ाया हूँ, और सिलेक्शन वहीं से होती है, ठीक है। चलो, इस बात को कोई एक्सेप्ट नहीं कर रहा तो ज़्यादा बेटर होगा कि आप एक्सेप्ट कर लीजिए और आप भी पढ़ करके पढ़ाना शुरू करिएगा। अगर आपको नहीं वीडियो मिलेगा तो मेरा एसएससी COCO एसएससी मेरा एक चैनल है, वहीं पर जाकर के देखना, फ्री पढ़ा दिया, वहां से पढ़ करके सीख करके पढ़ाना शुरू करिए आप। चलिए आगे बात करते हैं। हालांकि बहुत सारे फैकल्टी ने वहां से वीडियो देख करके पढ़ाना भी शुरू कर दिया, ठीक है। चलो एक और खूबसूरत सवाल बहादुर आपके यहाँ पे से आ चुका है। देखिए यहाँ पर बारीकियों के समझिएगा, हर एक सवाल में एक से एक कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है। इस कॉन्सेप्ट को अगर ध्यान में नहीं रखोगे तो तकलीफ होगी। बोला सर अर्धवार्षिक और वार्षिक रूप से संयोजित आठ प्रतिशत जो है सो वार्षिक दर से जो है सो ए, है ना, एक वर्ष के लिए पचास हजार रुपये का ब्याज के बीच का अंतर बताओ। हम बोले ये ब्याज तो छोड़ो बहादुरों, छोड़ दो, वार्षिक रूप से क्या होगा, यानी कि अगर हम ईयरली बात करते हैं, ईयरली, तो भैया एक साल का यानी कि पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट और Compound Interest दोनों सेम होती है, ये बात आपको पता होना चाहिए। हाँ, दूसरे साल से ना भैया Compound Interest लगने लग जाता है। भैया इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट कब लगेगा सर? ये दूसरे साल से लगना शुरू होता है। तो पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट और Compound Interest बिल्कुल सेम होता है। तो पहले साल से जो सबको यहाँ पे ब्याज मिलेगा, अगर रेट आठ परसेंट है तो तुमको आठ ही रुपया ब्याज मिलेगा। ये बात सबको क्लियर हुआ? हम बोले हाँ। लेकिन अगर ये हाफ ईयरली कर दिए बेटा, समझो अगर हाफ ईयरली कर दिए तो हाफ ईयरली में दो तीन चीजें आपको समझना पड़ेगा कि सर दो जगह परिवर्तन होता है, एक रेट आधा हो जाता है और समय डबल हो जाता है। तो जो रेट आठ परसेंट है वो कितना हो जाएगा आपका, चार परसेंट हो जाएगा, आधा हो जाएगा। और जो टाइम वहां पर एक साल है वो डबल होकर के दो साल हो जाएगा। और आपको पता होगा कि नेट सीआई दो साल का क्या होगा। देखो यहाँ पे नेट सीआई दो साल का क्या होगा, फॉर्मूला कितने बच्चे नहीं पता बताओ सर, ये R one plus R two plus R one into R two बटे सौ, ठीक है। आप बताओ तो सर सीधा सीधा बोलो ना सर, ये चार प्लस चार आठ प्लस चार गुने चार बटे कितना सौ। तो आप बोल सकते हो सर यहाँ से जो सिंपल रेट आया वो क्या हो गया, एट पॉइंट समझो eight point one six one six. तो यहाँ से जो आपको ब्याज मिला वो कितना हो गया, एट पॉइंट वन सिक्स। तो ईयरली हाफ ईयरली देने से देखो उसको फायदा हो जाता है, उसको पॉइंट वन सिक्स तुम ज़्यादा दे दिया। बोला सर मुझे अंतर बताओ, ब्याज का अंतर। हम बोले अरे यार अंतर तो कोई बच्चा बता देगा। देखो ना यहाँ पे ये ब्याज का डिफरेंस कौन बता नहीं देगा? हाँ सर वो तो सही बात है, 8.16 और 8 का डिफरेंस होता है क्या, 0.16। हम बोले अच्छा, यानी इतना परसेंट सब ले रहे हो निकाल दो, तो 0.16% निकाल दीजिए। हम बोले चलो अब देखो <clears throat> पाँच हज़ार का, देखो बेटा अपनी पचास हज़ार का क्या लगता है आपको, 0.16% के लिए नीचे क्या लाओ डबल जीरो, अगर ये पॉइंट को हटा देंगे तभी डबल जीरो आ जाएगा, तो चार जीरो चार जीरो हटाइए और सोलह पंचे अस्सी आंसर मार दीजिएगा, ठीक है। हालांकि बहुत डिफिकल्ट सवाल नहीं, इसको आंसर देखकर भी मार सकते थे बच्चे, बट थोड़ा बहुत मैं कैलकुलेशन कर दे रहा हूं ताकि आपको ये नहीं लगे कि हम एक घंटा दे रहे हैं तो हमें समझ नहीं आ रहा है, ये आपके मुंह से आवाज़ नहीं आनी चाहिए, ठीक है। चलो तो देखो अगर ईयरली बोलेगा तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हाफ ईयरली बोलने के कारण बहादुरों जो है सो ये बदल गया रेट, तो जो ओवरऑल जो रेट हो जाएगा 8.16 होगा, दोनों का डिफरेंस 0.16 होगा, किसका, तो पचास हज़ार का निकाल दो, सोलह पंचे अस्सी आंसर आ जाएगा। चलिए अगला सवाल बात करते हैं बहादुरों, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। अब देखिएगा ये कितनी लाजवाब सवाल है। ये सवाल में आपको दो पार्ट को मर्ज कर दिया है ताकि आपको लगना चाहिए हाँ सर अब हम कर ले जाएंगे, समझा कि नहीं। सबसे पहला पार्ट पूरी तरह से अमाउंट पर सवाल है, उसके बाद एक और पार्ट सवाल जोड़ा है, मतलब दो सवाल का कॉम्बिनेशन बोल सकते हो, लेकिन पढ़ेंगे बड़ा आसान हो जाएगा। सोल्यूशन एक लाइन में देता हूं। बोला देखो सर, जब ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर होती है तो एक राशि निश्चित जो है सो वार्षिक ब्याज पर दर पर चार वर्ष में जो है सो इतना हो जाता है। क्या रेट है मुझे नहीं पता, कितना पैसा रखे बैंक की मुझे नहीं पता, लेकिन चार साल के बाद ये पैसा सात हजार पाँच सौ बासठ रुपया हो जाता है और पाँच साल में पैसा बढ़ करके कितना हो जाएगा eight four six nine point four four हो जाती है। और समान दर पर, उसी दर पर जो है सो अगर हम यहाँ पे दस हज़ार रुपया रखेंगे दो वर्ष के बाद जो है सो चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगी। सबसे पहले पहले वाले केस से रेट तो निकाल लो, तभी दूसरा वाला केस सॉल्व कर पाओगे। अभी थोड़ी देर पहले सवाल बोले थे हम कि बेटा पहले साल का अंत में जो अमाउंट होगा, यानी पहले साल का अमाउंट दूसरे साल के लिए जो है सो वो क्या बन जाती है, प्रिंसिपल बन जाती है, यानी मूलधन बन जाती है। और दूसरे साल का जो है सो यानी अमाउंट यानी मिश्रधन तीसरे साल के लिए क्या हो जाती है, वो प्रिंसिपल बन जाती है। तो अब यहाँ पर फिर बच्चा फार्मूला लगाएगा, वो अमाउंट का फार्मूला लिखने लग जाएगा, पी है ना, P into one plus R upon hundred का पावर टी, फिर डिवाइड करेगा, माइनस करेगा, डेढ़ पेज में बनाएगा। क्या जरूरत इसकी है बताओ, एक लाइन में क्यों नहीं बना रहे हो आप लोग? स्वाभाविक है कि चार साल का जो अमाउंट है पांचवें साल के प्रिंसिपल का काम नहीं करेगा, बताओ। तो सर चार साल में जो सेवन फाइव सिक्स टू हो जाएगा, मैं मानता हूं चार साल के अंत में चौथा साल का ये अमाउंट होगा, लेकिन पांचवें साल का प्रिंसिपल का काम करेगा। तो आप बोल सकते हो सर इतना पैसा रखे, चार साल ये था और एक साल यानी पांच साल, ठीक है, तो सर एक साल में पैसा इतना बढ़कर हो जाएगा। हम बोले हाँ, यानी इतना रखे तो एक साल में इतना हो गया, तो डायरेक्ट रेट बता दो ना सर। हम बोले हाँ बताता हूँ, देखो यहाँ पे डायरेक्ट कुछ जरूरत नहीं है, देखो ना चार साल में इतना हो गया, पांच साल में इतना, तो बोल सकते हो ना सर कि इतना पैसा रखे एक साल में इतना हो गया, तो सर इसका डिफरेंस बता दोगे? हम बोले हाँ बताते हैं कितना मिला आपको ब्याज।
ये हो जाएगा पॉइंट फोर फोर, ठीक है, ये हो जाएगा बहादुरों सेवन, ये हो जाएगा हमारा कितना हो जाएगा जीरो, और ये हमारा कितना हो जाएगा नौ। किस नौ सौ सात पॉइंट फोर किस पे मिला, तो सर ये पचहत्तर सिक्स टू पे मिला होगा, और इसको गुने जब सौ करेंगे बहादुरों तो ये तुम्हारा क्या निकल जाएगा, दर निकल जाएगा, रेट निकल जाएगा, ठीक है। तो जब इसको कैंसिल आउट करोगे तो यहाँ से जो रेट आ जाएगा बारह परसेंट आएगा, देख लेना क्या हो जाएगा बारह परसेंट। और अभी एक बात अभी समझाए थे, अगर रेट बारह परसेंट आया तो दो साल का नेट सी आई क्या हो जाएगा, बारह प्लस बारह प्लस बारह गुने बारह बटे सौ, यानी क्या हो जाएगा पच्चीस पॉइंट फोर फोर परसेंट। आ गया कि नहीं आ गया? तो देखो यहाँ पर नेट जो सी आई आ जाएगा, नेट सी आई बेटा वही formula R one plus R two से, तो सर ये बारह परसेंट एक साल का, दूसरा साल का बारह, और ये बारह गुने बारह, तो कितना समय हमारा बच पा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ से बोल सकते हैं जो सी आई निकलेगा हमारा सर वो कितना होगा, पच्चीस पॉइंट फोर फोर परसेंट। अब आसानी से निकाल लिया जाए किसका किसका, तो सर ये सी आई देखो यहाँ पे इतना तो रेट आ गया, लेकिन किसका, तो दस हज़ार का, तो दस हज़ार का सीधा से निकालोगे पच्चीस पॉइंट फोर फोर तो आपको डायरेक्ट दिख रहा होगा आंसर ऑप्शन नंबर ए आएगा। हालांकि निकाल दे रहा हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक। Twenty five point four four percent percent के लिए नीचे आ गया सौ, और ये डबल जीरो यहाँ पे और आ जाएगा, तो बहादुरों चार जीरो चार जीरो खट करके आंसर कितना होगा टू फाइव है ना, टू फाइव फोर फोर आ गया कि नहीं आ गया? तो ऑप्शन नंबर ए जो राइट आंसर। तो इस लेवल के सवाल आप तभी कर पाएंगे जब इस कॉन्सेप्ट पे काम करेंगे। अगर पहले वाले कॉन्सेप्ट को तुम डेढ़ पेज बना लिए, फिर इसको तुम डेढ़ पेज बना देंगे, सवाल का कैसे टाइम मैनेज कर पाओगे, मुझे समझाओ। तो पहली काम प्रैक्टिस जबरदस्त करनी है। अगर आप लोगों को क्वेश्चन की नीड है मुझे आप कॉन्टैक्ट करो, कोई दिक्कत नहीं, मैं क्वेश्चन बताता हूं कि कहां से लगाओगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे बात ये आ गया। अब यहाँ पर ये सवाल क्या देखो, एक सवाल हम यहाँ पे इंस्टॉलमेंट पे रखे जान करके, क्योंकि आपके सीजी में इंस्टॉलमेंट पे, कंपाउंड इंटरेस्ट के इंस्टॉलमेंट पे खास करके लगातार सवाल पूछा जा रहा है, तो मैं चाहता हूं कि इंस्टॉलमेंट के सवाल जो है वो आप करके ले जाओ, ठीक है भाई, आप करके ले जाओ, ठीक है। चलो पढ़ते हैं सवाल है क्या आखिर, पढ़े सवाल को पढ़ते हैं। बोला टीवी का जो लागत में, एक टीवी था, ठीक है भाई, एक टीवी का कीमत था बीस हजार रुपया। अगर हम एक टीवी खरीदेंगे समझो कीमत कितना था बीस हजार रुपया, हमने उसको बोला भैया पांच हजार रुपया रख लो और बाकी जो पंद्रह हजार होगा बचा वो हम किस्त में चुकाएंगे। हम बोले अच्छा, बोला बाकी पांच हजार रुपया हमने इसको नगद भुगतान कर दिया भैया, खरीद लिया, और बाकी जो राशि बच गया शेष राशि को तीन समान वार्षिक किस्तों में हम चुका देंगे तुमको, समान वार्षिक किस्तों में चुका देंगे। तो उन्होंने बोला ठीक है, लेकिन हम तुमसे जो ब्याज वसूलेंगे बेटा साढ़े बारह परसेंट लेंगे। तो सवाल बोला कि प्रत्येक किस्त आखिर कितना कितना भर रहे हो बताओ ना। हम बोले हाँ, यही सवाल आपको समझाना चाह रहे थे, ठीक है। एक बात बताओ, बीस हजार रुपया तो इसका कीमत था, देखते रहना। हम बोले हाँ, पाँच हजार रुपये तुमको हम दे ही दिए बेटा जमा, तो हमारा फाइनल पंद्रह हजार रुपया कर्जा रह गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कि जो सवाल जो तरीका बोल रहा हूँ वही, कोई फार्मूला आप में से कोई बच्चा गलती से मत पढ़ना, और जिस तरीके बता रहा हूँ वही सवाल इस बार सी जी ये C G P S C prelim से पूछा गया सवाल था सी सेट में, और देखना सोल्यूशन यूट्यूब में दिया हूँ, सेम प्रोसेस से उसको बनाया हूँ। हम एक ही प्रोसेस से हर सवाल बनाते हैं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। चलो सबसे पहले इंपॉर्टेंट होता है रेट। रेट कितना बेटा साढ़े बारह परसेंट। तो साढ़े बारह परसेंट जो रेट है इसका फ्रैक्शन आपको पता होना चाहिए कि एक बटे क्या होता है बेटा आठ, ये बात पता होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इधर हो जाता प्राइस ठीक है, मैं थोड़ा सा जगह कम बचेगा तो इसको इधर थोड़ा लिख लेता हूँ, ठीक है दोस्त, इधर आओ, हम्म इधर आओ। हाँ हम लोग यहाँ पे क्या करने जा रहे हैं, हम लोग यहाँ लिखेंगे प्राइस, ठीक है, और इधर लिखेंगे क्या आपका इंस्टॉलमेंट, ठीक है भाई, समझो। इसका ये मतलब हो गया, इसका ये मतलब हो गया बहादुरों कि अगर ये आठ रुपया का सामान अगर हम लेंगे, ये प्राइस नीचे वाला प्राइस होगा, अगर उसको प्राइस आठ रुपया उसको हम अगर कैश में दे देंगे तो आठ रुपये मिल जाएगा, लेकिन अगर नहीं दे पाएंगे तो आठ रुपया पर एक रुपया आपको एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। कब? एक साल के बाद, यानी कि एक रुपया ब्याज, यानी कि समझो यहाँ पे आठ रुपया रखे बेटा, समझो एक रुपया अगर हम ये आठ रुपया भी नहीं चुका है तो अगर इंस्टॉलमेंट में देंगे तो हमको इसको नौ रुपया देना पड़ेगा एक साल के बाद, समझे कि नहीं? ये होती है कॉन्सेप्ट। कोई भी रेट हो, नीचे वाला प्राइस होता है बेटा और ऊपर वाला जोड़ देना, आठ पर एक रुपया ब्याज मिल लग जाएगा तो नौ रुपया देना पड़ेगा एक साल का, ठीक है। हम बोले अच्छा सर एक साल के समय आ गया, हम बोले हाँ। दो साल के लिए क्या करते हैं, इसका स्क्वायर कर लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, अठी अठी कितना हो जाएगा बेटा, चौंसठ, इसका भी स्क्वायर करो, हम बोले हाँ, इसका स्क्वायर करो, हम बोले हाँ, तो क्या हो जाएगा इक्यासी होगा। सर तीन साल के क्या करते हैं, तीन साल के इसका क्यूब करते हैं, क्या करते हैं बेटा, तीन साल के इसका क्यूब करते हैं, तो आठ का क्यूब कितना होता है सर, पाँच सौ बारह, और इसका क्यूब कितना होता है सात सौ उनतीस, देखते रहना बस यहाँ पे। अब बोले अच्छा, अब ये सवाल बोला नहीं सर हम तो बराबर बराबर किस्तों में ना चुकाएंगे, हम बोले हाँ ये तो सही बात बोले हो तुम लोग, सही बात है। तो सर आपका किस्त बराबर है, हम बोले नहीं है, तो बराबर करो ना यार, बराबर करो। सर इसको सात सौ उनतीस बनाने के लिए क्या करना होगा, हम बोले नौ से मल्टीप्लाई कर दो। सर इसको सात सौ उनतीस बनाने के लिए क्या करना होगा, एट्टी वन से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, तो एट्टी वन का मल्टीप्लाई यहाँ भी होगा, नहीं होगा बोलो, वहाँ हुआ तो एट्टी वन यहाँ भी हुआ। तो अब क्या होगा मैं बताता हूँ, अब ये पैसा बढ़ के देखो अब क्या है, एट्टी वन को आठ से गुना कर लो तो प्राइस आपको पता चल जाएगा। देखो कितना आसानी बना लेंगे ना, थोड़ा जगह यहाँ पे कम पड़ा लेकिन कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे लिख दूंगा एट्टी वन से इसको करेंगे सर ये आठ होगा और ये अठी अठी कितना हो जाएगा बहादुर चौंसठ, ठीक, जगह थोड़ा कम था इसलिए नौ से गुना करो सर, चौंसठ गुना नौ मतलब पाँच सौ कितना हो जाएगा इसका छिहत्तर, ठीक है भाई, समझो पाँच सौ छिहत्तर, ये पाँच तो है ही, ठीक है। अब देखो इसको भी गुना कर लो एक बार, तो सर ये हो जाएगा कितना नौ हो जाएगा और ये आठ नौ कितना हो जाएगा बहत्तर। जो सवाल ने बोला वो देखो यहाँ पे क्लियर हो गया कि नहीं तुम लोगों को, सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस तुम प्राइस के पे कर रहे हो, हम बोले हाँ सर पे कर रहे हैं, लेकिन तुम्हारा पैसा पे करने के लिए था कितना, एक रेशियो में निकालो ना यार। हम बोले सर देखो हम यहाँ पे जोड़ रहे हैं, पहले साल में हम छह सौ चौंसठ, दूसरे साल में पाँच सौ छिहत्तर रुपया देना था और तीसरे साल में कितना पाँच सौ बारह, तो टोटल प्राइस कितना एक बार आप जोड़ लो, जगह थोड़ा कम बचे पड़ेगा मुझे पता है, जोड़ ले एक बार। हम बोले हाँ पाँच पाँच दस और छः कितना हो गया सोलह सौ, अब रुक जाओ सात और ये चार, सात और पाँच बारह, तो यहाँ पे देखो सर क्या हो सत्रह सौ कितना हो जाएगा बीस, हम बोले अच्छा सत्रह सौ बीस, रुको आठ और छः चौदह और दो कितना हो गया अट्ठारह, बीस और आठ कितना हो जाएगा अच्छा अठारह अड़तीस हो जाएगा, सत्रह अड़तीस हो रहा है, रुको फिर जोड़ लो, पाँच पाँच दस और छः सोलह सौ हो गया, हम बोले हाँ सात चार ग्यारह और एक कितना हो जाएगा बारह, तो सर ये सत्रह सौ बीस और यहाँ पर आठ छः चौदह और दो कितना हो जाएगा सर अच्छा सोलह सोलह सोलह, तो सर बीस और सोलह कितना हो गया छत्तीस, तो सर अगर जोड़ेंगे तो प्राइस जो है सो सत्रह सौ छत्तीस था, यानी इतना रुपया हमको उधार देना था, मतलब इतना पैसा मेरा रह गया था, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कर रहे थे किस्तों में चुका दिए सात सौ उनतीस करके। सवाल बोला नहीं सर सत्रह सौ छत्तीस तो है ही नहीं पैसा, हम बोले कितना है सर सब हमारा तो कर्ज पंद्रह हजार न रह गया था, हम बोले हाँ, तो हमारा जो सत्रह सौ छत्तीस है इसी का मान कितना बेटा पंद्रह हजार है। देख लो हमारे हिसाब से सर पंद्रह हजार रुपये उधार रह गया था, लेकिन यहाँ पर रेशियो के हिसाब सत्रह सौ कितना हो जाएगा छत्तीस, तो यहाँ से आपको किसका मान निकालना सात सौ किसका उनतीस का, प्रत्येक किस्त बोला है तो कैसे निकलेगा, हम बोले यहाँ से एक रेशियो के लिए क्या करना होगा पंद्रह हजार बटे कितना होगा सत्रह सौ छत्तीस, तो सर यहाँ से क्या होगा पंद्रह हजार, थोड़ा कैलकुलेशन आपको डायरेक्ट कर दिया हूँ देख लेना, और यहाँ पे क्या होगा सत्रह सौ छत्तीस, लेकिन हमको एक का मान नहीं, हमको सात सौ उनतीस का चाहिए, तो सात सौ उनतीस से क्या कर दिया मल्टीप्लाई। अच्छा इसको सॉल्व करोगे बेटा एक लगभग मान आएगा और एग्जैक्ट मान नहीं कटेगा, और लगभग मान क्या होगा बताते हूँ आपको पहले ही सिक्स टू नाइन नाइन, तो लगभग कितना होगा सिक्स टू नाइन नाइन तुम्हारा आएगा, एग्जैक्ट नहीं कटने वाली, ठीक है। तो ये तुम्हारा क्या होगा, तुम्हारा प्रत्येक किस्त कितना कितना का है six two nine nine, exact मान नहीं आएगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो ये बहुत ही लाजवाब सवाल था, उम्मीद है कि आपको Compound Interest का और सिंपल इंटरेस्ट का सवाल स्वयं आया होगा जिस लेवल की नीड है। इसके अलावा अगर आपको लगता है सर और भी क्वेश्चन हम कहाँ से करें तो आप बिल्कुल कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले पार्ट में कुछ अलग टॉपिक में कुछ अलग लेवल के सवाल लेकर के आएंगे और आपकी मेंस में हम ये मदद हम लोग करते रहेंगे, ठीक है। फिर मुलाकात करते हैं, याद रखिएगा। और किसी ऑफलाइन किसी को ज्वाइन करना हो बैच तो बिल्कुल कर लीजिएगा पंद्रह मार्च से, ठीक है भाई। ठीक, मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए link पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।